देहरादून से कोटवार सिध्धबली मंदिर पर दर्शन के लिए जा रहे परिवार की मैक्स गाड़ी रविवार को मंदावली थाना क्षेत्र के पूर्वी गंगनहर रामपूर चाठा पुल के पास अनियंत्रित होकर पलट गई दरसल बताया जा रहा है कि जानकारी मिलने पर मंदावली थाने में हर कम्प मच गया और पुलिस टीम मौके पर पहुंच गई और रेस्क्यू अभियान शुरू किया गया मैक्स में सवार दो महिलाओं की मृत्यू हो गई है जबकी गाड़ी के चालक अनिल कुमार को गंभीर हालत में उक्चार के लिए समीपूर भरती कराया है जहां उनको प्राथमिक उक्चार देकर बिजनौर रैफर कर दिया है सरीय जवाज घटना हुए हैं क्या पुरा मामड़ा पुर्वी गंध नहर में ठाना मंडावदी छत्र के रामपूर चाटा जगा पर तीर जगती जो गहरादून से कोटवार सिर्जवली हन्वान जी का दर्शन करने जा रहे थे नहर में बलट गए जिसमें एक पुरुस और दो महिलाएं थी अनिल को बचाया जा चुका है लेकिन दो महिलाओं की मिर्टू हो चुकी है विधिक कारवाई की जाए दो महिलाओं की मिर्टू हुई है नहर में गाड़ी केरने से तो हम लोगों ने देखा है कि इस खेतर में काफी दुरुगटनाएं होती है सड़क पतली है और नहर बहुत गहरी है किनारे के और इन दुरुगटनाओं को रोबने के लिए क्या किया जा सकता है सब्साइब करते क्या ऐसी सुरक्षा के उपाय किया जा सकते हैं उसके लिए क्रोजेक्ट बनाने के लिए जोगों को निर्देश किया है और यहां सार्धानी करतने के संब्साइब कर देज अ जो बिस रखाग्योबगी डखे लाग्योबू